एक अच्छी और entertaining movie बनाना बहुत ही tough और creative process होता है और उतने ही effort एक TV series को बनाने में भी लगता है लेकिन क्या हो जब आप एक कमाल की TV series बनाए और वो series fans और critics दोनों को पसंद आए लेकिन एक भी award जीत ना पाए तो हुआ यू कि Emmy Awards जिसे टेलिवीजन का Oscar Awards भी बोला जाता है उसमें Better Call Saul नाम की series को उसके 6 seasons के दोरान 53 times अलग-अलग category में नॉमिनेट किया गया लेकिन वो एक भी Emmy Award नहीं जीत पाई और इसी के साथ Better Call Saul ने टेलिवीजन हिस्टी में एक नया record बनाया जिसमें वो पहली series बनी जो सबसे ज्यादा बार नॉमिनेट होकर भी एक भी बार जीत नहीं पाई Better Call Saul टेलिवीजन हिस्टी के one of the greatest show Breaking Bad का prequel show है जो Breaking Bad के character Saul Goodman के character पर बेजड है जिसे critics और fans ने over the years बहुत अप्रिशेट किया है लेकिन आप कॉमेंट्स में बताईए कि आपको क्या लगता है कि Better Call Saul एक Emmy तो डिजर्व करता है ऐसे ही entertainment और movie related content के लिए हमारी YouTube YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीज़े